Hello my dear kids तो बच्चों, अब हम अपनी अगली क्लास में इंग्लिश का काम करेंगे, जिसमें कि हम पिक्चर्स नेम रिवाइज करेंगे। आपने कौन कौन से वॉवल्स कर लिए? ए ए ई तो आपने उन सब की picture name भी किए ना? मैम ने कितनी बार आपको पिक्चर नेम्स लर्न करवाए रिवाइज करवाए? तो आज हम सबके मिक्स picture name revise करेंगे। आपने हर पिक्चर को बड़े ध्यान से देखना है और बच्चे अच्छे से प्रैक्टिस करने के लिए आपने अपनी my English book के सभी पिक्चर्स नेम की रीडिंग भी करनी है। रीडिंग से आपको picture name की रिवीजन अच्छे से हो जाएगी, आप उन्हें अच्छे से फिर से लर्न कर सकोगे। और बच्चे, आपने अपने ईवीएस के टॉपिक में ट्रांसपोर्ट भी किया था ना मैम के साथ? कौन कौन से ट्रांसपोर्ट होते हैं याद है? चलो कुछ ट्रांसपोर्ट्स के नेम बोले। जैसे कि जो रोड पर चलते हैं रोडवेज, उनके नेम बोले। Yes, bus, car, motor bike, bicycle, scooter, auto, ambulance, so many. Okay, now airways कौन से होते हैं? हेलीकॉप्टर, एयरप्लेन, पैराशूट। और वाटरवेज, बोट, शिप, याच। और रेलवेज कौन से होते हैं? ट्रेन। सो बच्चे, आज हम ट्रांसपोर्ट्स भी रिवाइज करेंगे और इंटीग्रेटेड बुक पर उसका काम करेंगे। तो सबसे पहले हम करते हैं picture name. Let's start. Hello my dear kids. तो बच्चों, अब हम अपनी अगली क्लास में इंग्लिश का काम करेंगे, जिसमें कि हम पिक्चर्स नेम रिवाइज करेंगे। आपने कौन कौन से वॉवल्स कर लिए? ए ए ई। तो आपने उन सब की picture name भी किए ना? मैम ने कितनी बार आपको पिक्चर नेम्स लर्न करवाए, रिवाइज करवाए? तो आज हम सबके मिक्स picture name revise करेंगे। आपने हर पिक्चर को बड़े ध्यान से देखना है और बच्चे अच्छे से प्रैक्टिस करने के लिए आपने अपनी my English book के सभी पिक्चर्स नेम की रीडिंग भी करनी है। रीडिंग से आपको picture name की रिवीजन अच्छे से हो जाएगी, आप उन्हें अच्छे से फिर से लर्न कर सकोगे। और बच्चे, आपने अपने ईवीएस के टॉपिक में ट्रांसपोर्ट भी किया था ना मैम के साथ? कौन कौन से ट्रांसपोर्ट होते हैं याद है? चलो कुछ ट्रांसपोर्ट्स के नेम बोले। जैसे कि जो रोड पर चलते हैं रोडवेज, उनके नेम बोले। Yes, bus, car, motor bike, bicycle, scooter, auto, ambulance, so many. Okay, now airways कौन से होते हैं? हेलीकॉप्टर, एयरप्लेन, पैराशूट। और वाटरवेज, बोट, शिप, याच।
और रेलवेज कौन से होते हैं? ट्रेन। सो, बच्चे आज हम ट्रांसपोर्ट्स भी रिवाइज करेंगे और इंटीग्रेटेड बुक पर उसका काम करेंगे। तो सबसे पहले हम करते हैं picture name. Let's start. तो बेटा now open your notebook, write down date here, picture name, और फिर ये पिक्चर्स खुद ड्रॉ करनी है। ये मैम ने आपको मिक्स पिक्चर्स दी हैं, ए, ए और ई की। तो आपने पिक्चर को ध्यान से रिकॉग्नाइज करना है, फिर आपने उसका आंसर लिखना है और ध्यान रखना है कि उसमें ए आएगा, ए आएगा या ई आएगा। तो देखो ये कौन सी पिक्चर है? फैन। तो इसमें कौन सी आवाज़ आ रही है? बिग आवाज़ आ रही है, फै, ए की आवाज़ आ रही है, तो फ ए ना फैन। टैप, इसमें भी ए की आवाज़ आ रही है, ट ए प टैप। टेन, अब इसमें ए की नहीं आ रही, ए की आ रही है, टेन। फटाफट बोला जाता है ना, ट ट, तो ट ए न टेन। टैग, इसमें भी ए की आवाज़ आ रही है, तो ए टैग। डिप, अब इसमें ना तो ए की आ रही है ना ही ए की आ रही है, डी डी ड ई डी डिप। लिड, इसमें भी ल ई लिड, ली ई, पहले बोल के देखना, ली ली लिड, ई की आवाज़ आ रही है तो ई डाल दिया हमने बीच में। ये वॉवल्स ही मेन होते हैं बेटा, अगर ये वॉवल्स रॉन्ग डाल दोगे तो सारा वर्ड गलत हो जाता है। अब ये दो अंकलों को मैन बोलते हैं, क्या बोलते हैं? मैन, मैन नहीं मैन, मैं, मैन ए। अब एक अंकल को क्या बोलते हैं? मैं, मैन, ए बड़ी आवाज। इसको क्या बोलते हैं? जिप, जी, जी। पहले आपने साउंड बोल के देखनी है, फिर आपने वर्ड लिखना है। डे, डेन, डेन, जहां लायन रहता है, डे, डेन, ए की आवाज आ रही थी। ये ना हो कई लोग यहाँ पे ऐसे लिखाते हैं, डैन, मैन को मैन लिख देते हैं बच्चे, टेन को टैन लिख देते हैं। ध्यान से लिखना है, ये नहीं कि टेन बोल रहे हो टैन लिख रहे हो या टैन बोल रहे हो टेन लिख रहे हो, ध्यान से करना है। वेब, वे, वेब। हैट, है, ए की आवाज आ रही है, हैट। जेट, जे, ए, जैक की आवाज आ रही है, जेट। विग, व ई ग, विग, व ई विग, ई की आवाज आ रही है, विग। बैग, बै, ए की आवाज आ रही है। तो आपने साउंड बोल के वर्ड को, पिक्चर को समझ के उसकी साउंड पहले बोलनी है, फिर लिखना है। कई बच्चे जेट को जैट लिखाते हैं, विग को वैग लिखाते हैं।
बैग को बैग लिखाते हैं। तो पहले साउंड बोल के देखनी है कि कौन सी आ रही है, फिर वॉवल डालना है बीच में। और ज़रूरी नहीं है बेटा कि मैम ने फिफ्टीन पिक्चर्स ड्रॉ की हैं तो आपने भी इतनी करनी है। आपके मम्मा आपको ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव कितनी भी पिक्चर्स ड्रॉ करके दे सकते हैं, ताकि आपको सारी पिक्चर्स की प्रैक्टिस हो जाए। इससे क्या होगा, आपको सारी पिक्चर्स बार बार रिवाइज करने से जल्दी लर्न हो जाएँगी। आप लोग यहाँ पे ज़्यादा पिक्चर्स ड्रॉ करके भी प्रैक्टिस कर सकते हो। और रोज़ मम्मा को बोलो आपको मिक्स करके फाइव पिक्चर्स ड्रॉ करके दें और आप उनके वर्ड्स बोलो। इसी तरह से रीडिंग भी रोज़ करनी है। तो बच्चों, अब हम चलते हैं अपनी इंटीग्रेटेड बुक पेज ट्रांसपोर्ट वाले पे 51 पे। Identify and name the vehicle shown below, write their last letter sound in the box. तो सबसे पहले मैम के साथ इनके नेम रिवाइज करो। जैसे कि मैम ने आपको पहले भी बताया था ना बेटा कि कुछ जो ट्रांसपोर्ट होते हैं वो रोडवेज़ होते हैं, कुछ एयरवेज़, कुछ रेलवेज़ और कुछ वाटरवेज़। अलग अलग जगह पे ट्रांसपोर्ट चलते हैं ना। तो शिप क्या है? शिप वाटरवेज़ है, वाटर में चलती है। हेलीकॉप्टर एयरवेज़, बस और वैन, ये दोनों रोडवेज़। बोट भी वाटरवेज़, ऑटो रोडवेज़ रोड पे चलती है, कार भी रोड पे चलती है रोडवेज़, और ट्रेन रेलवेज़। तो इन सब के नेम आपने फिर से रिवाइज़ करने हैं, अपने मम्मा को सुनाने हैं और इनकी लास्ट लेटर साउंड आपने बॉक्सेस में लिखनी है। तो शिप की लास्ट लेटर साउंड क्या थी? प। शिप प पे फिनिश हो रहा है ना, तो प। अब इसकी क्या है? हेलीकॉप्टर, र, र पे फिनिश हो रहा है, लास्ट लेटर साउंड। बस, स, कार, र पे फिनिश हो रहा है, र है लास्ट लेटर। ऑटो, ओ, बोट, ट, वैन, न, ट्रेन, न। तो इस तरह से लास्ट लेटर साउंड आपने इसकी लिखनी है। ओके बेटा, और साथ साथ नेम भी रिवाइज करने हैं। नाउ बेटा we will do next page number fifty two. अब देखो बेटा, कुछ व्हीकल्स ऐसे होते हैं जो कि बिना पेट्रोल के चलते हैं, कुछ डीजल से चलते हैं और कुछ सीएनजी से चलते हैं। तो आपने उन व्हीकल्स में कलर करना है जिनमें पेट्रोल, डीजल और सीएनजी यूज़ होती है। तो सबसे पहले हम उनको देखते हैं, उनको क्रॉस कर देते हैं जिन पे इन ये चीज़ें यूज़ नहीं होती। तो बेटा देखो रिक्शा, आपने देखा है कभी क्या रिक्शा पेट्रोल डलता है रिक्शे में या डीजल डलता है या सीएनजी? तो रिक्शा इन चीज़ों से नहीं चलता। बाइसिकल भी नहीं चलती, बाइसिकल को भी हम इसी तरह से चलाते हैं ना, और बोट भी नहीं चलती।
और कुछ बोट्स होती हैं जो इससे चलती हैं और जो हाथ से चलाने वाली बोट्स होती हैं, उसमें कोई डीजल, पेट्रोल और सीएनजी यूज़ नहीं होता। तो इन तीनों चीज़ों को छोड़ के आपने सभी पिक्चर्स में कलर करनी है। एयरप्लेन में, शिप में, बस में, ट्रेन में, कार में। ठीक है बेटा? तो चलो now we will move on next page number fifty three. अब आपको मैम ने कुछ सेफ्टी रूल्स भी बताए थे, है ना? तो हमने क्या करना है इस पेज पर? Put a tick on the good habits and put a cross on the wrong habits. तो ये देखो, सबसे पहले वाली पिक्चर देखो, बस में से बच्चे क्या कर रहे हैं, हैंड बाहर निकाल रहे हैं ना। तो आपको पता है <clears throat> जब हम बस में या कहीं पर भी गाड़ी में बैठकर अगर बाहर हैंड निकालते हैं तो उससे क्या होता है, हमारा हाथ कट भी सकता है, हमें चोट भी लग सकती है। तो ये गुड हैबिट है कि बैड? ये बैड हैबिट है। तो इस पर हम क्रॉस लगा देंगे कि ऐसा नहीं करना चाहिए। रोड के ऊपर क्या फुटबॉल या कुछ खेलना चाहिए? इससे भी एक्सीडेंट का डर है, तो ये भी बैड हैबिट है, तो क्रॉस। और जब हम क्रॉसिंग करते हैं, हम रोड को क्रॉस करते हैं, तो किससे क्रॉस करना चाहिए? तो हमें किससे क्रॉस करना चाहिए? हमें ज़ीब्रा क्रॉसिंग पे क्रॉस करना चाहिए। तो ये हमारी गुड हैबिट है। हमें ज़ीब्रा क्रॉसिंग बनी होती है रोड्स के ऊपर, उसके ऊपर से रोड क्रॉस करनी चाहिए। और ये देखो नेक्स्ट में बच्चे कहाँ चल रहे हैं, फुटपाथ पर, तो हमें भी फुटपाथ पर चलना चाहिए। तो ये भी राइट हैबिट है। तो बेटा आपको पता है ना कि जब हम सड़क पर चलते हैं तो हमें हमेशा फुटपाथ और ज़ीब्रा क्रॉसिंग का यूज़ करना चाहिए ताकि हमारे साथ कोई मिस हैपनिंग ना हो। और राइट और लेफ़्ट देख कर चलना चाहिए। ये नहीं है कि आप रोड क्रॉस कर रहे हो तो दोनों तरफ मत देखो, कहीं से बस आ रही है, कुछ भी आ रहा है तो आपने उसे देख के क्रॉस करना होता है, ठीक है। और ना ही अपने किसी भी व्हीकल से हैंड बाहर निकालना है और ना ही रोड पर जंप करना है और रेड लाइट में क्रॉसिंग नहीं करनी। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना है और ये तीनों पेजेस पे आपने काम करना है।